Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियाँ आए, ईश्वर करे आपकी लाइफ खुशियों से भर जाए। डियर, आज का टॉपिक है कि आपके जो दुश्मन हैं, आपके जो शत्रु हैं, आपके शत्रु महिला जो है उसने झूठ बोलकर आपके ऊपर काला जादू कैसे करवाया, क्या झूठ बोला और डियर उसने जो झूठ बोला है उसकी क्या सजा उसे मिल रही है और क्यों उसने ऐसा झूठ बोला आपके ऊपर ब्लैक मैजिक करने के लिए। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि जो आपकी लाइफ में आपके दुश्मन हैं, जो आपके शत्रु हैं, उनका अभी क्या हाल है और उन्होंने ऐसा क्यों किया था, क्या वजह है और वो किस हाल में अभी नजर आ रहे हैं। ठीक है डियर, तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं कि जो आपके शत्रु हैं, जो आपके दुश्मन हैं, जिन्होंने आपके ऊपर तंत्र मंत्र क्रिया है, तंत्र मंत्र की क्रिया कराई है, वो क्यों अभी किस हाल में है, क्या उनका चल रहा है, उनकी लाइफ में क्या चल रहा है, वो हम देखने की कोशिश करेंगे कि इन लोगों की लाइफ में क्या चल रहा है, क्या चल रहा है इन लोगों की लाइफ में। और डियर, धोखे पे धोखे खाने पड़ रहे हैं इन लोगों को, ऐसा दिखाई दे रहा है। जो भी इन्होंने कहीं ना कहीं डार्क एनर्जीज की थी या कोई ब्लैक मैजिक किया था, मुझे ऐसा लग रहा है कि इन्होंने किसी मैजिशियन, किसी तरह के कोई तांत्रिक से शायद कोई डील करी थी, कोई ऐसी डील की डियर उसमें आपके ऊपर ब्लैक मैजिक कराया जाए। तो यहाँ पर उस तांत्रिक ने काफ़ी टाइम लिया, सोचा समझा, क्योंकि देखो मैंने कल ही कहा था कि हर कोई ऐसे नहीं कर देता है ब्लैक मैजिक। और यहाँ पर दिख रहा है कि जिसने भी आपके ऊपर ब्लैक मैजिक कराया है वो तांत्रिक को कहीं ना कहीं उकसा रहा था, तांत्रिक को गलत गलत इन्फॉर्मेशन दे रहा था। पर कहते हैं ना कि ईश्वर के आगे सब कुछ कहीं ना कहीं धरा रह जाता है, तो वही चीज़ यहाँ पर हुई है। और यार इसका असर ऐसा दिख रहा है कि जिसने भी आपके ऊपर तंत्र मंत्र कराया है, नेगेटिव एनर्जीज कराई है, उसको वहां से बहुत बुरी हार मिली है तांत्रिक की तरफ से। ठीक है, चलिए ये तो कार्ड्स निकले हैं कि वो इंसान क्यों करा रहा था, क्यों कर रहा था आपके ऊपर ब्लैक मैजिक और क्या वजह थी। चलिए देखते हैं कि आपके लाइफ में ऐसा क्या था जो उसको इतनी जलन थी, आपकी जिंदगी में ऐसा क्या था जो वो देख नहीं पाया और उसने नेगेटिव चीजें करी है। और कौन है वो लोग जो आपके ऊपर ब्लैक मैजिक करवा रहे हैं, तंत्र मंत्र करवा रहे हैं, कौन है वो लोग जो आपके ऊपर नेगेटिव और डार्क एनर्जीज का यूज कर रहे हैं, कौन है वो लोग, ठीक है, कौन है वो लोग, कौन है वो लोग जो आपके ऊपर तंत्र मंत्र करवा रहे हैं। डियर, हालांकि यहाँ पर दिख रहा है कि कुछ धोखेबाज लोग हैं जो आपके जीवन में बने हुए हैं, जिन्होंने शायद आपको बहुत कष्ट दिए हैं, और इसमें आपका प्यार भी शामिल है। हो सकता है कि आपको किसी ने प्रपोज किया था या फिर कोई आपके जॉब वर्क से रिलेटेड कोई इंसान है जो आपको कहीं ना कहीं हराना चाहता है और उससे आपकी लाइफ में आती हुई पॉजिटिविटी नहीं देखी जाती है। आपकी लाइफ में आने वाली सक्सेस, आपकी लाइफ में आने वाली अपॉर्चुनिटी उसे नहीं देखी जाती है, इसीलिए उसने यहाँ पर आपको इतना ज़्यादा परेशान करा है। मुझे यहाँ पर फैमिली मेम्बर्स की भी एनर्जी आ रही है कि फैमिली मेम्बर्स भी हो सकते हैं, आपके कोई फ्रेंड सर्कल से हो सकते हैं, या फिर कोई ऐसी महिला जिसके आ, पास में गजब की पावर है डियर, और आपकी मैरिड लाइफ को देखकर कोई बहुत ज़्यादा ज्वेलस है, कोई बहुत ज़्यादा परेशान है जिसने ब्लॉकेजेस खड़े करे हैं आपकी मैरिड लाइफ को देखकर। लेकिन यहाँ पर जस्टिस इस बात का गवाह है कि ईश्वरीय शक्ति आपको कहीं ना कहीं सपोर्ट कर रही है, आपकी लाइफ में पूरा पूरा सपोर्ट ईश्वरीय शक्ति का हो रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। जो भी हिडन एनर्जी है, जो भी डार्क एनर्जीज है, जो भी आपके ऊपर गलत तरीके से चीजें कर रही है, ये बॉटम की एनर्जी है, गलत तरीके से जो चीजें कर रहे हैं या करवाने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर आ, जो लोगों ने आपके ऊपर ब्लैक मैजिक करवाया है या डार्क एनर्जीज का यूज़ किया है, उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स मैं देख रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर भी डेविल आया है और डेविल यहाँ से है और इस कार्ड से मैजिशियन की एनर्जी है। आप समझ सकते हैं मैजिशियन और डेविल। और यहाँ से अगर हम बात करें बॉटम की एनर्जी से डियर, तो जिसने भी आपकी लाइफ पर तंत्र मंत्र करवाया है, जिसने भी आपकी लाइफ पर कहीं ना कहीं नेगेटिविटी कराई है, यहाँ से भी डेविल आया है। मैजिशियन और डेविल की एनर्जी नजर आ रही है और दोनों ही तरफ ये दिखाई दे रहा है कि जिस इंसान ने आपकी लाइफ में तंत्र मंत्र कराया है उसकी लाइफ बहुत बड़ी बहुत बड़ी दुर्घटना उसकी लाइफ में होने वाली है, क्योंकि डेविल की एनर्जी है और आपको पता है दोनों जगह से डेविल आया है। मेजर अरकाना से निकल के आने वाला डेविल यहाँ पर दिखाई दे रहा है। बहुत हिडन एनर्जी में काम हो रहा है, सीक्रेट तरीके से काम हो रहा है। भले ही इन लोगों ने जो भी कुछ षड्यंत्र रचा है, लेकिन आपको यहाँ बिल्कुल मैं बता दूं कि ईश्वरीय शक्ति डिवाइन आपके साथ में कनेक्ट है। भले ही कोई कितना भी कुछ क्यों ना कर ले, लेकिन मुझे क्लियर दिखाई दे रहा है कि आपका कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता, क्योंकि ये शनि का साल है और डियर ऐसे सिचुएशन है कि जैसी करनी वैसी भरनी। तो आप बेफिक्र हो जाओ, मेरी तरफ से जितने व्यूअर्स जुड़े हुए हो आपको यहाँ पर पॉजिटिव एनर्जी ही देखने को मिलेगी। आपके ऊपर अगर तंत्र चलता है, आपके ऊपर अगर को किसी तरह के नेगेटिव एनर्जीज होती है, तो मैं बोल दूं हो ही नहीं सकता। यानी ये समझ लो कि अगर किसी ने करा भी है तो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट थर्टी परसेंट उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा, बाकी का आपके जीवन से चला जाएगा, क्योंकि ये शनि का साल है, जैसी करनी वैसी भरनी मैंने आपसे कहा है। और हमेशा आप लोग मेरे वीडियो से अगर कनेक्ट रहते हैं तो मैं समय समय पर नेगेटिव एनर्जीज, डार्क एनर्जीज को रिमूव करने के स्पेल बताती रहती हूँ, कुछ ना कुछ चीज़ें बताती रहती हूँ कि आपको अपने घर में क्या करना है क्या नहीं करना है। मेरे दूसरे चैनल पर भी बहुत सारे वीडियोस ऐसे डले हुए हैं जिसको देखकर आप रिचुअल कर सकते हैं, ठीक है डियर। तो लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप फॉलो कर सकते हैं उन चैनल को, क्योंकि उसमें लव रिलेशनशिप, third party और नेगेटिव एनर्जीज, डार्क एनर्जीज और ब्लैक मैजिक, काला जादू, इन सब के रिचुअल वहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे। बात करी जाए यहाँ पर कुछ साइन की, तो डियर क्लियर तरीके से अगर मैं बोलूँ तो कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी आ रही है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस है, कैप्रिकॉन हैवी है। और डियर मेजर अरकाना से हमारे पास में जो मेजर डिसीजन निकल रहा है वो है सीक्रेट एनर्जी और एक ऐसी नेगेटिव एनर्जीज, उसके बारे में यहाँ पर बहुत ज़्यादा चर्चा होने वाली है। एक नेगेटिव एनर्जीज और एक सीक्रेट एनर्जीज, ठीक है। देखिए आपके अपने लाइफ में कुछ ऐसे लोग हैं जो आपको कंट्रोल करना चाहते हैं, या तो आपके पार्टनर की फैमिली से हो सकता है कोई फादर एनर्जी है, या फिर आपके खुद के लाइफ में कुछ ऐसी महिलाएं इन्वॉल्व है, कुछ ऐसी औरतें इन्वॉल्व है जिनकी मौजूदगी ने आपकी पूरी लाइफ को बंजर कर दिया, जिनकी मौजूदगी ने आपकी ज़िंदगी को ख़राब कर दिया। चाहे तो ये कोई भी हो सकता है, फ्रेंड सर्कल से हो सकती है, या फिर कोई ऐसी महिला जिससे आपकी फाइट हुई है। ध्यान से सुनिएगा कि जिससे आपकी फाइट हुई है, ठीक है। किसी कारण से आपकी फाइट हुई थी इस महिला से, इसका दिल टूटा था या फिर आपका दिल टूटा था, लड़ाई झगड़े हुए हैं। इस दौरान यहाँ पर इसने अपनी असली, कहते हैं ना, दिली दिल में रखकर, दिली दिल में रखकर उस महिला ने षड्यंत्र रचना शुरू कर दिया है। तो मुझे ये दिखाई दे रहा है कि कोई आपके फैमिली मेंबर से हो सकता है, एक्स हो सकता है, जिसके प्यार को आपने ठुकरा दिया उसकी गलत हरकतों के लिए, या फिर आपकी कोई गर्लफ्रेंड हो सकती है जिसको आप एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं। हो सकता है कि जब एक टाइम था आप उससे बहुत रिक्वेस्ट कर रहे थे कि वो आपके रिलेशनशिप में आ जाए, लेकिन उस समय उसने हाँ नहीं भरी। जब आप मूव कर गए तो वो कहीं ना कहीं अब आपसे कनेक्ट होना चाहती है। इसीलिए यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके अपने शत्रु हो सकते हैं जिनसे आपकी फाइट हुई है, आपकी तरक्की को देखकर जल रहे हैं, या फिर आपके जीवन में आपका एक्स हो सकता है, आपकी गर्लफ्रेंड हो सकती है, third party हो सकती है, जो कर रही है बहुत ज़बरदस्त काला जादू। तो इस तरह का इन्होंने कर रही थी, बोलूँगी मैं, कर रही है नहीं, कर रही थी। जिस जितना इसने किया है, जितनी नेगेटिव एनर्जीज इसने आपके ऊपर छोड़ी है, वो डार्क एनर्जीज, वो नेगेटिव एनर्जीज मैं लास्ट में हील कर दूंगी आप लोगों को। मैं सारी नेगेटिव एनर्जीज, सारी डार्क एनर्जीज को कट आउट कर दूंगी, कॉट कटिंग करूंगी उनकी, ताकि आपके ऊपर से वो सारी negative energies and dark energies जो है वो रिमूव हो जाए। ओके, ठीक है, याद रखिएगा, लास्ट तक बने रहिए वीडियो में।
और डियर इसके साथ साथ मैं आपको बताई, बता दूं कि छुपाया जा रहा है आपसे बहुत कुछ, क्योंकि जो भी आपके दुश्मन है वो आपके मुंह पर बहुत अच्छा बोलते होंगे, बहुत अच्छे। देखो कभी कोई दुश्मन है ना हमारे मुंह पर ऐसा नहीं बोलता है, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो डंके की चोट पर आपको बोल के गए हैं कि वो आपकी ज़िंदगी तबाह कर देंगे। कुछ ऐसे थे जिनके साथ में आपका कुछ लड़ाई झगड़ा हुआ है, कुछ ऐसी सिचुएशन खराब हुई है। और मैं बता दूं ये जॉब प्लेस से कोई ऐसा इंसान है जिसके साथ में आपकी लड़ाई हुई है, और एक नहीं तीन इंसान है जिसने शायद आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं प्रॉब्लम करी है। एक इंसान बहुत इमोशनल होके आपको प्रॉब्लम क्रिएट करता है, दूसरा इंसान जो है बहुत लड़ाकू तरीके से होता है ना कि लड़ लड़ के आपकी ज़िंदगी में शामिल हो जाता है, उसको चाहिए ही चाहिए, मतलब काम कराना उसको बहुत अच्छे से आता है। और एक इंसान ऐसा है जो शायद आपको मैनिपुलेट करता है, आपके ऊपर प्रेशर डालता है। तो ऐसी एनर्जी यहाँ पर नजर आ रही है। कार्ड से पॉसिबिलिटी बताते हैं, असली डेस्टिनेशन क्या है वो डिवाइन को पता है, तो उसी बेस पर रीडिंग को लीजिएगा, क्योंकि डियर ये आपकी पर्सनल रीडिंग बिल्कुल नहीं है। ओके, तो यहाँ पर धोखा, चीटिंग, फ्रॉड सब कुछ नजर आ रहा है। कुछ लोग आपके जीवन में धोखे से जुड़े हैं, कुछ लोगों ने आपको बहुत धोखा दिया है। सच बोलूं तो ऐसे धोखे आपने देखे हैं, प्यार में धोखा आपको मिला है, बिजनेस में धोखा आपको मिला है, आपके अपनों ने, भाइयों ने, बहनों ने, या फिर आपके अपने दोस्तों ने, यहाँ तक जिस पर आप इतना ट्रस्ट करते थे आपकी वाइफ तक ने आपको धोखा दिया है, या फिर आपके हस्बैंड तक ने आपको धोखा दिया है। तो धोखा कदम कदम पे आपने खाया है। और डियर इतना धोखा खाने के बाद में जो आपने संघर्ष किया, जो आपने अपनी लड़ाई लड़ी है, उसको देख के कुछ लोग वाकई में बहुत जलते हैं। कुछ लोग आपके उस खूबसूरत पलों को देखकर जलते हैं जहां पर आज आप पॉजिटिव एनर्जी के साथ में आगे बढ़ रहे हो, है ना। वो पल लोगों के आंखों में चुभ रहा है, वो पल लोगों को बहुत ज़्यादा, आपके दुश्मनों को, आपके शत्रुओं को, आपके अपनों को इतना चुभ रहा है कि उनसे सहन नहीं हो रहा है। कहते हैं ना कि जैसे किसी के कलेजे पे सांप लौटने लगता है, तो वो वाली एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है कि आपके अपनों में कुछ ऐसे शामिल है गद्दार जिनको शायद आप पहचान नहीं पाए, आपके अपने ही हैं जो कहीं ना कहीं पीछे से वार कर रहे हैं, जो पीछे से कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। देखिए कोई तो अपना होता है ना जिसको बहुत प्रॉब्लम होती है। क्या होता है, बाहरी लोगों से ज़्यादा अपने होते हैं। बाहरी लोग तो दो चार होते हैं कि जिनको प्रॉब्लम हो गई है, जिनसे हमारी लड़ाई हो गई है, झगड़ा हो गया है, लेकिन हमारे अपने जो होते हैं ना वो कहीं ना कहीं ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, कहीं ना कहीं ऐसे सिचुएशन क्रिएट कर देते हैं, ना हम जी पाते हैं ना हम मर पाते हैं। तो यहाँ पर कुछ अपनों ने आपके साथ में करे हैं कुछ धोखे। हो सकता है आपकी मदर इन लॉ थी, या फिर आपके लाइफ में कोई फादर इन लॉ की एनर्जी बहुत निकल रही है, बड़ा भैया हो सकता है, या फिर आपकी जिंदगी का कोई ऐसा व्यक्ति जिस पर आप अपने आपसे ज़्यादा ट्रस्ट करते थे, जिसके हाथ में पूरी कायनात थी। आप समझ सकते हैं कायनात या तो कोई दादी भी थी या फिर मदर इशू था या कुछ तो था जिसने ऐसे कंट्रोल करी ज़िंदगी, ऐसे उस कंट्रोल को बनाए रखने के लिए इतना ज़्यादा कहीं ना कहीं गलत चीज़ों का यूज़ कर लिया, इतना ज़्यादा गलत चीज़ों की तरफ बढ़ गए कि क्या होता है कि धीरे धीरे कर कर छोटा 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 तंत्र मंत्र करके, टोना टोटका करके, मैंने आपसे क्या कहा, ब्लैक मैजिक नहीं, छोटा छोटा तंत्र मंत्र टोना मोना करके घर के हालातों को खराब कर देना। गंदी गंदी, आप खुद सोच के देखो कि एक स्टोर रूम बनाया है, उसमें हमने टूटा फर्नीचर डाल दिया, टूटे फ्रिज डाल दिए, बहुत सारी चीजें जमा करते गए जमा करते गए, ओवरफ्लो तो होगा ना। जब वो ओवरफ्लो हो गया तो क्या होता है, पूरे हालात खराब हो जाते हैं। तो ये जो घर के ही कुछ लोग होते हैं, इधर से करा लाए उधर से करा लाए, जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के घर में गंदगी जमा कर देते हैं, उसका भी इफेक्ट आपके जीवन पर पड़ रहा है, आपकी लाइफ पर पड़ रहा है। कुछ चीजें ऐसी है जो या तो आप ले आए हो या फिर आपके अपनों ने लाकर रख दी है, जिसकी वजह से आपके घर में होती है कलह, जिसकी वजह से आपके अपने आपसे कहीं ना कहीं जलते भी हैं, आपके अपने ही आपका साथ नहीं देते हैं और आपके अपनों ने भी करा है इस तरह का काम, क्योंकि उनको ये जो आपके ऊपर ब्लैक मैजिक किया, काला जादू करवाया है, तो किसी ऐसे व्यक्ति की मैं बात कर रही हूँ, हर किसी के लिए नहीं बोलूँगी, किसी ट्वेंटी परसेंट लोगों में से एक व्यक्ति के लिए मैं बोलूंगी कि डियर ऐसा कोई व्यक्ति हो सकता है, सौ में पांच लोग होंगे कि जिनके ऊपर काला जादू चला है, काला जादू चला है, मेरी बात को समझिएगा, ठीक है। और वो इंसान इतना ज़्यादा डिप्रेशन में रहता है, इतना ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब रहता है, उसकी लाइफ जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में है, लेकिन काले जादू का तोड़ है। ऐसा मत सोचना कि ब्लैक मैजिक का कोई तोड़ नहीं है। अगर श्रद्धा से, आस्था से पूजा भक्ति की जाए ना, तो हर चीज़ का तोड़ होता है, हर चीज़ का। जब मृत्यु का तोड़ हो सकता है तो वो चीज का भी तोड़ होता है, अगर श्रद्धा और आस्था हमारी पक्की है तो, समझे आप। तो यहाँ पर भयभीत होने से काम नहीं चलता है, ना ही किसी तरह का हमें इन लोगों की तरफ ध्यान देना है। मैं आपसे यही कहूंगी कि जो भी तंत्र मंत्र आपके ऊपर किया गया है वो मैं रिमूव करूंगी, लास्ट में मैं रिमूव करूंगी। अगर आपको ऐसा लगता है, आपको उस समय मैं बता दूंगी कि आपको क्या करना है, ठीक है। और डियर देखिए, उनके दिल में आपको लेकर जो जलन है, जो ज्वेलसी भावना है, जो आग लगी हुई है ना कुछ बातों को लेकर, आपके अच्छे रूप रंग को देखकर कुछ लोग जलते हैं। मेरे वीवर्स अगर मेरी फीमेल यहाँ पर देख रही हैं तो उन लोगों के रूप रंग से लोग बाग जलते हैं, उनके गेटअप से लोग बागों को प्रॉब्लम होती है, उनका रहन सहन, उनकी भाषा, उनके बोलचाल, लोगों का साथ में कम्युनिकेशन अच्छा देखकर उन लोगों को होती है जलन, क्योंकि उनके अंदर वो क्वालिटी नहीं है। उनके अंदर जो रूड बिहेव है, उनके अंदर जो एक कहते हैं ना कि आ, एक सॉफ्ट नेचर आपके अंदर है, लेकिन उन लोगों के अंदर वो बात करने की कला नहीं है डियर, है ना। भले ही वो कैसे भी हों, तो आपकी हर एक अदा से, आपकी हर एक खूबसूरती, आपकी हर एक बातों से लोगों को लगती है जलन। तो कुछ लोगों के लिए ये लगता है आपकी स्मार्टनेस, आपकी क्वालिटी को देखकर कुछ लोग जलते हैं। आप जिस तरह से लोगों को इम्प्रेस करते हैं, आप लोगों के साथ में कम्युनिकेशन करते हैं, हर कोई आपको रिस्पेक्ट देता है, हर कोई कहीं ना कहीं आपके बारे में अच्छा ही बोलता है। लेकिन कुछ उन लोगों में आपके ऐसे भी अपने लोग हैं जो आपको बुरा भला भी बोल देते हैं। तो कुछ लोग हैं, लेकिन डियर इसका मतलब ये नहीं कि बुरा भला बोलते हैं तो वो आपके दुश्मन भी है। कुछ लोग आपको रास्ता भी दिखाते हैं, कुछ लोग आपके गलत रास्ते पर चलने से कहीं ना कहीं आपको बार बार टोकते भी हैं। तो ऐसे भी कुछ लोग आपके जीवन में बने हुए हैं और डियर उनको लेकर कहीं ना कहीं जो आपके अपने हैं, जिनके दिल में आग लगी पड़ी है, जलन हो रही है आपकी सेलिब्रेशन को देखकर, आपकी पॉजिटिविटी को देखकर, आपके बिजनेस में ग्रोथ को देखकर, उन लोगों को बहुत बर्डन हो रहा है। उनको ये लग रहा है कि आप इतना आगे कैसे जा रहे हो, आपको आगे बढ़ता देख उनको नींदें हराम हो रही है और बहुत ज़्यादा वो लोग अपने आप में ही जल रहे हैं, झल झल झगड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आ रहे हैं। और यहाँ पर डेविल वाली एनर्जी बता रही है कि उन लोगों की जो एक गंदी एनर्जी है ना, बिल्कुल नकारात्मक ऊर्जा जो है ना उनके अंदर इतनी ज़्यादा बढ़ रही है, इतनी ज़्यादा कह रहे फल फूल रही है उनके अंदर कि वो पूरी तरह से है ना नेगेटिव हो गए। अगर शक्ल भी उनकी देखी जाए ना तो क्रूरता उनके चेहरे से झलकती है, एकदम ऐसी क्रूरता कि जिसकी कोई हद नहीं है। तो ऐसे कुछ लोग आपके जीवन में कहीं ना कहीं बने हुए हैं, उलझे हुए हैं, उलझाकर आप पर कहीं ना कहीं ये लोग कुछ कुछ काम भी कर रहे हैं। हो सकता है यहाँ पर ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि जो आपसे जलते हैं ना, आपको लेकर वो लोग किसी तंत्र मंत्र वाले के पास गए थे या फिर उन्होंने किसी तांत्रिक का सहारा लिया था। मैंने कहा ना कि ये जस्टिस ऐसे ही नहीं निकला है my dear, मैं इसको यहाँ रखना चाहूंगी, इन दोनों कार्ड्स के बीच में मैं इस एनर्जी को रखना चाहूंगी कि यूनिवर्स करे, डिवाइन करे आपके साथ में जस्टिस हो। और मेरी पूरी प्रार्थना है यूनिवर्स से, डिवाइन से कि आपके साथ में हमेशा अच्छा हो, आपकी लाइफ में बहुत अच्छा हो, बहुत ही अच्छी एनर्जी आपके लाइफ में हो और डियर बहुत ही अच्छा आपके ज़िंदगी में होगा। ठीक है डियर, तो यहाँ पर मैं आपको पहले ही बता दूं कि आ, उनके दिल में आपको लेकर जो जलन है, जो एक ज्वेलसी है, उसको लेकर वो किसी तांत्रिक के पास पहुंचे हैं या आ, कोई महिला तांत्रिक है उसके पास पहुंचे हैं और उन्होंने उनको बातों में उलझाया है, उनको बातों बातों में कहीं ना कहीं ये कोशिश करने की कोशिश करी है कि आपसे उन आपके ऊपर वो तंत्र चलवा सके। ठीक है, लेकिन यहाँ पर जस्टिस इस बात का गवाह है, जस्टिस इस बात को गवाही दे रहा है कि जब ये तांत्रिकों के संपर्क में गए, तांत्रिकों से जब ये आपके बारे में कुछ डिस्कस करके आए तो तांत्रिक तुरंत तो काम कभी करते नहीं हैं। ठीक है, उनको लगता है टाइम। तो तांत्रिक ने जब अपनी पूजा भक्ति शक्ति से जब देखने की कोशिश करी, क्योंकि यहाँ पर कुछ चीजें ऐसी बताई जा रही है कि तांत्रिक के पास जब ये गए तो तांत्रिक ने जो अपना मैजिक चलाया, जो अपना जादू देखा, तब उसने एक हकीकत देखी, तब उसने एक सच्चाई देखी जो ईश्वरीय शक्ति ने उनको दिखाई है, जो ईश्वरीय शक्ति ने उनको बताया कि आपके दुश्मन बहुत नकारात्मक है, आपके दुश्मन बहुत नेगेटिव है, आपके दुश्मन आपका हमेशा बुरा चाहते हैं, आपके लिए बुरी चीजें करते आए हैं। तो यहाँ पर जो लोग आपके ऊपर तंत्र मंत्र करा रहे थे, जो लोग आपके लिए गलत ऊर्जाओं का यूज कर रहे थे, आपके ऊपर तंत्र चलवाने की कोशिश कर रहे थे, ऐसा दिख रहा है कि कर्म से बड़ा कुछ नहीं, ठीक है, कर्म से बड़ा कुछ नहीं होता है और आपके ऊपर तंत्र करवाने वाले सबको एक नज़रिए से देखते हैं। तो डियर, आपके ऊपर जो तंत्र करवाने वाले लोग जो हैं वो तो सबको एक नज़र से ऐसे देख रहे हैं कि भैया कर देगा कोई भी, है ना, तांत्रिक भी कर ही देगा, लेकिन हर व्यक्ति एक जैसा नहीं होता, पांचों उंगली एक समान नहीं होती my dear. तो ये समझ जाइए कि जो भी ये सोच कर गया था उसको जूते खाने पड़ गए हैं, क्योंकि देखो मैंने क्या कहा, ईश्वरीय शक्ति वहां पर मौजूद थी। ईश्वरीय शक्ति ने उस व्यक्ति को ऐसे कुछ संदेश दे दिए, उस व्यक्ति को ऐसे कुछ हाव भाव से बता दिया इस गलत व्यक्ति के कि कहीं ना कहीं तांत्रिक को मजबूर होना पड़ा आपका सच जानने के लिए, और आपके सच के बारे में जानकर तांत्रिक जो है वो कहीं ना कहीं खौफजदा हो गया, यानी उसको डर लग गया कि अगर उसने ऊपर वाले की लाठी के खिलाफ जाने की कोशिश करी तो शायद उसकी हस्ती डूब जाएगी, शायद उसकी दुनिया बर्बाद हो जाएगी, उसकी लाइफ बर्बाद हो जाएगी अगर उसने आपके लिए कुछ करा। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा था शुरू में कि आपके ऊपर कोई बुरी नज़र नहीं डाल सकता, क्योंकि यहाँ पर ईश्वरीय शक्ति स्वयं शनि महाराज स्वयं आपके ऊपर महादेव की असीम कृपा है और इतनी अल्लाह ताला ने आपके ऊपर कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन रखी है, दुआओं का आपके ऊपर इतना असर है लोगों की, क्योंकि आपने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा, आप हित के लिए काम करे हो। ऐसा भी नहीं कि चापलूसी करते रहते हो या किसी का बिल्कुल दयावान की तरह कोई एक चाटा मार के चले जाए, ऐसा भी नेचर नहीं है, लेकिन किसी का बुरा हमने आज तक नहीं करा। ऐसी एनर्जी मेरे व्यूवर्स आपकी मुझे नजर आ रही है। तो आपके ऊपर ऊपर वाले की बड़ी दुआ है, वाहेगुरु की बड़ी दुआ है और आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता, ये आप समझ लो। जो लोग तांत्रिक को उल्लू बनाने की सोच रहे थे, जो लोग तांत्रिक को कहीं ना कहीं आपके ऊपर तंत्र करवाने के लिए सब कुछ पेश कर रहे थे, बड़ी अच्छे नजराने दिए जा रहे थे, बड़ी अच्छी बातें तांत्रिक के सामने रखी जा रही थी, रोना धोना किया जा रहा था, झूठ जो बताया जा रहा था उस झूठ के आधार पर कहीं ना कहीं पकड़े गए वो लोग, क्योंकि यहाँ पर ईश्वरी शक्ति स्वयं प्रकट हुई है और उस ईश्वरी शक्ति ने आपके साथ में न्याय किया है। तो अगर आपको ये मैसेज मिल रहा है तो उस ईश्वरी शक्ति को, उस महादेव को, उस अल्लाह को, उस वाहेगुरु को, उस जीसस को कहीं ना कहीं thank you बोलिए, यूनिवर्स को अपना सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो सपोर्ट आपका किया गया है ईश्वरीय शक्ति ने, उसके आगे उन लोगों की शक्तियां छिंद भिंद हो गई है और यहाँ पर तांत्रिक को भी अपने हाथ खड़े करने पड़ गए हैं। तो आपके ऊपर जो लोग गलत नज़रिए से कहीं ना कहीं काम करवा रहे थे, आपके ऊपर जो लोग गलत नज़रिए से कुछ का कुछ करवा रहे थे, उनका बुरा समय आ चुका है। और तांत्रिक यहाँ पर उनकी कोई हेल्प नहीं कर रहा है, तांत्रिक उनको कोई मदद नहीं कर रहा है, उनका कुछ अच्छा नहीं करने वाला है तांत्रिक, ना बुरा करने वाला है। तांत्रिक ने यहाँ पर अपने हाथ ऊंचे कर दिए हैं और तांत्रिक अपना जो नजरिया है उस नजरिए से देखने की कोशिश कर रहा है, सच और झूठ को समझने की कोशिश कर रहा है। जो ये तांत्रिक के आगे रोकर झूठी कहानी बताकर कोई सच और झूठ का जो पर्दा तांत्रिक के आंखों के सामने रख रहे थे, इनको लगा कि ये तांत्रिक जो है वो सभी तांत्रिक की तरह निकलेगा। लेकिन मैंने कहा था ना कि कुछ सच्चे होते हैं, कुछ अपने होते हैं, कुछ ईश्वरीय शक्ति से इतने प्रबल होते हैं, कुछ ईश्वरीय शक्ति से इतने जुड़े होते हैं कि उनके साथ में जुड़ने पर हमारे साथ में पॉजिटिव एनर्जी आ जाती है डियर। ठीक है, तो हमारे जो गुरु हैं वो भी बहुत ही अच्छे और सच्चे हैं, कभी बुरा नहीं करते हैं। मैं आपको हमेशा यही कहती हूँ कि आप अगर मुझसे कभी किसी बात के लिए पूछते भी हैं तो मैं पहले उसकी सच्चाई को जानना बेहतर समझती हूँ, उसके बाद मैं आपको कोई जानकारी देती हूँ। ठीक है, ये मेरी आदत है। तो भले ही आप कहीं और चले जाओ, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन सच को जाने बगैर मैं कभी किसी के लिए काम नहीं करती हूँ। आप खुद सोच के देखो कि कई लोग ऐसे होते हैं कि ये मेरा पार्टनर है, ठीक है, ये मेरा पार्टनर है और इसे थर्ड पार्टी ने फंसा दिया, हालांकि आप हस्बैंड वाइफ हैं, लेकिन वो थर्ड पार्टी यहाँ पर आपको थर्ड पार्टी बताकर मुझसे कांटेक्ट करेगी, मुझको बोलेगी। तो यही चीज़ों के लिए मैं प्रूफ मांगती हूँ, चीज़ों की सच्चाई देखती हूँ, उसके बाद में मैं काम करती हूँ। तो ये चीज़ आप समझ जाएं, इसीलिए थोड़ा सा हमारे काम में टाइम लगता है। वो ऐसे खोल के बता दिया और ये कर दिया, वो मेरा काम नहीं है। ठीक है, यहाँ पर डियर देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपके ऊपर तंत्र करवाने वाले सबको जो एक नज़रिए से देखते हैं, आज उनको जो उल्लू बनाने का जो काम सौंप रहे थे ना, किसी और को बेवकूफ़ बना रहे थे, लोगों को अभी तक उल्लू बनाते आए हैं, उन्होंने कहीं ना कहीं आज खुद स्वयं अपनी आंखों से ये देखा कि दिव्य शक्तियां जो है आपके सपोर्ट करती है। तो आपके शत्रु को भी कहीं ना कहीं कपकपी छूट गई है आपके साथ में दिव्य शक्तियों को जुड़े हुए देखकर, आपके साथ में कहीं ना कहीं उस प्रबल शक्ति को देखकर इन लोगों के पसीने छूट गए हैं, क्योंकि तांत्रिक जो था उसने यहाँ पर हंड्रेड परसेंट अपने हाथ ऊंचे कर दिए। अब इनको किसी भी तरह का कोई सपोर्ट कहीं से नहीं मिलेगा, ये आप समझ लीजिए। और ये जिस देरी पर जाएंगे उस देरी से इनको ठोकर खानी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर ईश्वर की शक्ति या ईश्वरी शक्ति के खिलाफ लाठी उठाई तो ऐसे लाठी को इनके ऊपर कहीं ना कहीं पड़ना पड़ेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, और ये टेन ऑफ वॉन्ड्स क्या बता रहा है? टेन ऑफ वॉन्ड्स ऐसी चीजों को बता रहा है जिसको आप देखिए कि अगर इन्होंने ईश्वरी शक्ति के खिलाफ आवाज उठाई तो इनको इसी बर्डन की तरफ दबा दिया जाएगा। ईश्वरी शक्ति से पंगा लेंगे तो मौत के घाट उतर जाएंगे, बहुत सारी चीजें हो जाएगी। तो यहाँ पर इनको यूनिवर्स ने, डिवाइन ने एक चांस दिया है अपनी गलतियों को सही करने का, अपने गलत इरादों को सही करने का। यहाँ पर यूनिवर्स ने दिया है इनको एक, एक मौका, ठीक है। और डियर आपके जो दुश्मन हैं, आपके जो दुश्मन मुझे दिखाई दे रहे हैं, उन्होंने जो गलत गलत बातें बोलकर जो चीज़ें करी थी ना, उन्होंने आपकी जो तांत्रिक है जिसके पास ये गए थे, उन्हों उस तांत्रिक ने आपके अंदर की दिव्य शक्ति को देखा है, आपकी पूरी जानकारी ली है, बेकसूरी उसे पता चल पड़ी है कि आप बेकसूर हो, आपके ऊपर तंत्र नहीं चलाना चाहिए। आपकी मासूमियत उनको नजर आ गई है, आपके जो गुनाह है वो उन्होंने देखे कि आपने क्या गुनाह किए हैं। इन लोगों ने आपको गुनहगार बता दिया था, इन्होंने आप लोगों को बहुत ज़्यादा कसूरवार बता दिया था उनके आंसुओं के लिए। तो आज अगर तांत्रिक ने आपके बारे में छानबीन करी है तो वो ईश्वरीय शक्ति ने वहां पर कराई है, क्योंकि ईश्वरीय शक्ति नहीं चाहती कि कोई भी शक्ति आपका कुछ अनहित कर सके। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा सपोर्ट हमारे डिवाइन का है, हमारे यूनिवर्स का है, हमारे ऊपर वाले का है, और आपके ऊपर असीम कृपा है इनकी बहुत ज़्यादा, मैं ये बता दूं आपको, ठीक है। तांत्रिक को बहुत गुस्सा आ चुका है इस third party पर, इस आपके दुश्मन पर, आपके शत्रुओं पर, आपके अपने चाहने वालों पर जो आपके साथ में इतना गंदा काम करवाने की सोच रहे थे। पागल सा हो गया है वो तांत्रिक, क्योंकि अगर ये लोग दोबारा उस पर फोर्स डालेंगे या इसको तांत्रिक से ये पैसे की कोई डिमांड करेंगे या कुछ बोलेंगे तो ये तांत्रिक वापस से इन लोगों को कस देगा, कस के। मतलब आप समझ गए ना, अगर किसी से पंगा लोगे ना तो देखो गलत लोगों के बीच में फंसोगे तो गलत तरीके से ही उलझोगे, और गलत लोगों के साथ में इन लोगों ने काम करवाया है तो इनकी तो मुंडी कस दी गई है। तो वही चीज हो गई है कि जो गलत एनर्जी को इन्होंने पकड़ा था वही गलत एनर्जी इनके गले का फांसी का फंदा बन गई है। आप समझ सकते हैं ये चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है। आप दोनों के बीच ये दुश्मनों ने हदें जो पार करी है ना, आप दोनों के बीच में जो ये दुश्मनों ने जो गलत चीजें करी है, आप पर अत्याचार करा, आपके ऊपर वार करा, आपके ऊपर बेवजह कहीं ना कहीं तांत्रिकों से कहीं ना कहीं कुछ चीजें करवाई है। तो जो ब्लैक मैजिक करवाया है अभी तक, जो चीजें इन्होंने करवाई है, अब इनको छोड़नी पड़ेगी और छोड़ेगी ही, क्योंकि इन्हों को वो दर्द मिलेगा, इन्हों को वो जो दर्द सहना पड़ेगा ना, उसके बाद आपके दुश्मनों के रोंगटे खड़े हो जाएंगे डियर। पक्का दंड मिलेगा इनको, पक्का दंड, क्योंकि जस्टिस हो रहा है। जस्टिस वो दंड देगा कि इनको है ना शरीर इनका है ना, इनका कर्मा इनको मिलेगा। मैं कर्मा का रीडिंग डाल दूंगी क्योंकि मैं अभी इसमें कर्मा लूंगी तो बहुत बड़ा रीडिंग हो जाएगा।
देखिए यहाँ पर कुछ लोग आपसे सच में बहुत ज़्यादा जलते हैं और वो इतना नेगेटिव कराया डियर, आपको भी एहसास होता होगा आपके अपनों ने, कुछ ने तो पैसों के लिए आपको घर से निकलने के लिए यहाँ पर चीज़ें ख़राब करी है। और डियर आपके ऊपर ना ऐसा मुझे दिखाई दे रहा है चीज़ें बहुत जल्दी हावी भी हो जाती है। कभी कभी आप बहुत जल्दी होता है ना कि आपके बनते काम बिगड़े हैं, बनती चीज़ें आपके हाथों से आते आते छीन ली गई है। तो ये सब चीज़ें इन नेगेटिव टोने टोटकों की वजह से आपके जीवन में हुई है। आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा है। आपसे आपके जो दोस्त हैं वो इतने काबिल नहीं होंगे लेकिन उनको सक्सेस मिली है, आपने ये चीज़ नोट करी होगी, लेकिन आप उसी जगह पर पीछे रह गए, आप उसी जगह पर मात खा गए। आपके हाथों से आता हुआ प्रोजेक्ट जो है वो कहीं ना कहीं छीन लिया गया, आई हुई लक्ष्मी आपके हाथों से चली जाती है, कॉन्टैक्ट आते आते आपके जीवन से दूर चला जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपके जीवन में घटित हुई है सिर्फ आपके नेगेटिव लोगों के वजह से। जो नेगेटिव लोग हैं ना, जो आपसे जलते हैं ना, वो लोग आपके जीवन में तरक्की नहीं देख पा रहे हैं। तो आपके दुश्मन, आपके शत्रु आपका जो है वो शायद ऐसा कुछ करना चाहते हैं कि आपको पहले प्रपोजल भी देते हैं और फिर आपका दिल भी तोड़ते हैं, और जब आपका दिल तोड़ दिया तो आपने उनको जब दिल से निकाल दिया और आप अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे हैं, आप अपनी लाइफ में सेलिब्रेशन कर रहे हैं, तो उनसे वो देखा भी नहीं जा रहा है। तो वही लोग आपको कहीं ना कहीं कष्ट देने की कोशिश कर रहे हैं। उनकी फैमिली मेम्बर्स जो है वो भी बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल रही है किसी ना किसी तरह के। आपके पास अगर पैसा है तो भी और नहीं है तो भी वो चाहते हैं कि आप उनकी फैमिली का एक ऐसा हिस्सा बन जाएं जैसा वो आपको डमरू की तरह बजाए, आप बाजो और बस उनके लाइफ में चलते रहो। तो ऐसे कुछ लोग आपके जीवन में उथल पुथल मचाते रहते हैं, नेगेटिव एनर्जीज करते रहते हैं। मैं याद रखूंगी, मुझे ऑरा क्लींस करना है आप लोगों का और साथ ही साथ कॉट कटिंग करनी है। ओके, अब मुझे ये दिखाई दे रहा है इनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया, क्योंकि तांत्रिक भाई ने तो कर दिया इनको मना, क्योंकि तांत्रिक के सामने तो आ गई है सारी सच्चाई, है ना डियर। तो बहुत सारी सच्चाई आने के बाद में आ, लोग बाग जो है ना, देखो डियर मैंने आपसे क्या कहा कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं, बताते हैं ब्लैक मैजिक कर रहे हैं, डार्क एनर्जीज का यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है। लेकिन मैंने आपसे क्या कहा, ब्लैक मैजिक इतना आसान नहीं होता है कि सड़क पे बैठा हर इंसान ब्लैक मैजिक कर दे, ठीक है। बहुत मुश्किल से, और करने वाला बहुत समझदार होता है, उसे भी अच्छी और बुरी सब चीज़ों का पता होता है, तब जाके वो आपके लिए काम करता है, तब जाके वो आपके लिए कुछ क्रियाएं करता है, ठीक है। गलत कभी कोई किसी के लिए नहीं करता है और ये चीज़ आप समझ लीजिए। और अगर हम इन सब चीज़ों से निकल जाएं, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि नेगेटिव एनर्जीज, डार्क एनर्जीज जो है, इनको बेवजह अपने दिमाग में लाकर, बेवजह अपने दिमाग में रखकर बिल्कुल नेगेटिविटी को बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ऐसा लगता है तो अपने ओरा को क्लींस करें। आप अपने आ, पानी में कहीं ना कहीं एक तरह से हल्दी डालकर नहाएं तो भी कहीं ना कहीं नेगेटिव एनर्जीज जो है वो आपके लाइफ से चली जाएगी। कपूर का तेल डालकर आप अगर नहाते हैं अपने पानी में तो भी कहीं ना कहीं आपके लाइफ से वो नेगेटिव एनर्जीज, डार्क एनर्जीज जो है वो रिमूव होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से आप करिए। और ज़्यादा से ज़्यादा मैं आप लोगों को यही बोलूँगी कि अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जीज है, बहुत ज़्यादा डार्क एनर्जीज है जो आपको कहीं ना कहीं इफेक्ट करती है आपकी लाइफ में, कोई नज़र आपको बहुत जल्दी लग जाती है, कोई डार्क एनर्जीज आपको बहुत जल्दी इफेक्ट करती है, तो डियर आप अपने ऑरा को क्लींस करो, आप मेडिटेशन करो, आप ओम की चैंटिंग करो बहुत अच्छे से। अगर आप ओम की चैंटिंग करते हो, आप किसी तरह की दुआएं अगर चैंट करते हो, दु-, दुआओं को लेकर अगर आप कुछ, अ, पढ़ना शुरू करते हो किसी वर्ड्स को लेकर, तो भी डियर आपकी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आना शुरू हो जाएंगे। पॉजिटिव तरीके से आपको कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है। पॉजिटिविटी में रहिए, नेगेटिव एनर्जीज को, डार्क एनर्जीज को अपनी लाइफ से कहीं ना कहीं किनारे करने की कोशिश किया कीजिए, ठीक है। अगर बहुत ही ज़्यादा हो गई कि यार अब तो अति हो गई है, प्रॉब्लम आ ही रही है, तब जाकर हमें उस डार्क एनर्जीज के बारे में सोचना है। छोटी मोटी सी प्रॉब्लम को लेकर, अ, इतनी छोटी सोच को नहीं रखना है कि यार आज मेरा बिजनेस में लॉस हो गया। अरे उतार चढ़ाव बने रहते हैं, इसका मतलब ये नहीं होता कि ब्लैक मैजिक है, डार्क एनर्जीज है, ये सब दिमाग से निकाल दीजिए, ठीक है। अगर आपको बहुत ही लग रहा है कि आपने बहुत ज़्यादा इलाज करा लिया है, बहुत ज़्यादा आपके जीवन में कुछ घटनाएं ऐसी घटित हो रही है कि जो आपको बता रही है कि वाकई में आपके जीवन में कहीं ना कहीं डार्क एनर्जीज है, तो उसका उपाय जरूर करवाइए। किसी से भी कराइए, चाहे मुझसे कराएं या किसी भी टैरो कार्ड रीडर से कराएं, किसी से भी कराएं, पर उसका इलाज जरूर कराएं, क्योंकि ढील देने से चीज़ें खराब हो जाती है। हर चीज़ की एक मियाद होती है, हर चीज़ की एक अपनी ज़रूरत है, ठीक है। देखिए यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि जब आपके ऊपर नहीं चला उन, अ, काले दिल वालों का जादू, काले दिल वालों की हरकतें, काले दिल वालों का कोई धोखा और चोरी आपके ऊपर नहीं चल पाई, जब आपका वो कुछ नहीं बिगाड़ पाए, नहीं बिगवाड़ पाए किसी से, तो डियर इनके हो रहे हैं हाल खराब। इन धोखेबाज लोगों की उम्मीदों को पानी फिर गया है, इन धोखेबाज लोगों को, इन आपके दुश्मनों को कहीं ना कहीं करारा थप्पड़ पड़ा है और जो आप पर करा रहे थे अपने ही गड्ढे में गिर गए हैं। क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा, जो जैसा करेगा वो वैसा भरेगा। तो शनि का साल है, शनि ने दिए हैं ऐसे थप्पड़ मार मार कर इन लोगों की जिंदगी में कि इन लोगों को वो मुकाम देखने को मिल रहा है, वो सिचुएशन का सामना करने को आ रहा है जहां पर इनकी नींदें हराम हो चुकी है, इनकी नींदों को कोई उड़ाकर ले गया है। देखा जाए, आप देखिए बहुत ज़्यादा इनकी नज़रें आपके ऊपर स्पाई करने की थी ना, बहुत जासूसी आपके ऊपर करते थे। आज अगर आप मेरी रीडिंग देख रहे हैं तो आप जाकर इनके ज़िंदगी के हाल देखो, ये खुद खड्डे में गिर चुके हैं, बहुत ज़्यादा कर्जदार हो गए हैं, बहुत ज़्यादा मजबूरियां इनके ऊपर हो गई है, किसी तरह की शारीरिक बीमारी इनको हो गई है, किसी तरह का चमड़ी रोग इनको हुआ है और साथ ही साथ दिमागी तौर पर इनके दिमाग के हालचाल भी बुरे हो चुके हैं। अगर आपको ये दिखता है बर्डन इनको बहुत हो रहा है, बीमारी इनको घेर चुकी है, तो आप पता करके मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि जो आपके ऊपर तंत्र मंत्र करा रहा था, जो आपके ऊपर नेगेटिव एनर्जीज, डार्क एनर्जीज का यूज़ कर रहा था, ईश्वरीय शक्ति ने उनको दंड देना शुरू कर दिया है। कभी किसी को बेवजह परेशान नहीं करना चाहिए, कभी किसी के साथ में बेवजह गलत चीज़ें नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो जो महिला थी, जो एक मेल था, जिसने भी आपको कहीं ना कहीं आपकी मैरिड लाइफ में तंत्र मंत्र किया, क्रिया करी है, उसकी खुद की मैरिड लाइफ डिस्टर्ब होने वाली है, उसका खुद का जॉब जो है जाने वाला है, उसकी जॉब में बहुत सारे स्ट्रगल आने वाले हैं, बहुत सारे इश्यूज आने वाले हैं, हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स उसके सामने आने वाली है, डिप्रेशन उसको होना, होने का चांसेस है, फोबिया किसी तरह का ऐसा हो जाएगा कि उसको डार्क एनर्जीज, नेगेटिव एनर्जीज इस तरह से सताना शुरू कर देगी, उसके इर्द गिर्द, उसके इर्द गिर्द ऐसी डार्क एनर्जीज आ जाएगी कि उसके पूरे रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आप यूं समझ लीजिए। क्योंकि कभी भी किसी गलत शक्तियों के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। और जो गड्ढा उन्होंने आपके लिए खोदा है, जो गड्ढे में उन्होंने आपको गिराने की कोशिश करी है, जो भी नकारात्मक ऊर्जाएं उन्होंने आपके ऊपर छोड़ने की कोशिश करी है, उन्होंने जो गुनाह कर दिया है, उस गुनाह की माफ़ी उनको नहीं मिलने वाली। सब तरह से यूनिवर्स की तरफ से, डिवाइन की तरफ से सारे बचने के रास्ते जो हैं वो बंद होने वाले हैं। आपसे अपने गुनाह की माफ़ी की तैयारी करना इनको शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि वाकई में मोड़ ऐसा आने वाला है कि ये दुश्मन आपके, आप ही के आगे आकर आपसे माफ़ी मांगेंगे। ये दुश्मन आप ही के आगे आकर आपसे गुनाहों की माफ़ी मांगते हुए दिख रहे हैं। आपके दुश्मन, आपके शत्रु को डर लगने लगा है और अपने किए कर्मों को लेकर आपको आगे बढ़ता देख आपके जलने वाले लोग जो हैं बुरी हालत में आ चुके हैं। जलने वाले लोगों की दुर्गति बहुत बुरी हो चुकी है। आपको नीचा गिराने में लगे थे, आपको नीचा दिखाने में लगे थे, आप संघर्ष से खड़े रहे, आपने बहुत संघर्ष करा, आप मजबूती से अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाते रहे, आपने कभी किसी चीज़ का बर्डन नहीं लिया, ज़िंदगी चल रही थी, चलती रही, आपने सब चीज़ें सही है। शत्रुओं का अंत हो रहा है आपके जीवन से। सारे शत्रु जो हैं वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में परेशान हो रहे हैं, क्योंकि उन्होंने शत्रुता दिखाई थी, आपने तो दोस्ती निभाई थी, पर धोखेबाजों ने आपके साथ में कहीं ना कहीं चीटिंग दिखाई थी। ठीक है, आप सच्चे थे, अच्छे थे और आपकी सच्चाई ईश्वर तक पहुंची है। सबके सामने ईश्वर ला रहा है आपकी सच्चाई कि आप एक तरह से एक प्योर सोल हो, आप किसी का अनहित नहीं चाहते हो, आप किसी का बुरा नहीं चाहते हो, आप सबका भला चाहते हो। ठीक है, तो यहाँ पर दिख रहा है कि आपकी सच्चाई ईश्वर सबके सामने ला रहा है और उस तांत्रिक के सामने भी आपकी वो सच्चाई ईश्वरी शक्ति ने लाने की कोशिश करी, तभी उस तांत्रिक की आंखों पर से वो पट्टी हट गई झूठ की जो आपके दुश्मन आपके बारे में बता रहे थे, जो आपके दुश्मनों ने थर्ड इस तांत्रिक को गलत गलत अफवाह बताई थी, गलत गलत चीज़ें बताई थी, वो सब कहीं ना कहीं हट गई है। आपके वैवाहिक जीवन में जो प्रॉब्लम लाने की कोशिश करी थी, जो प्लानिंग करी थी, वो सब धरी की धरी रह गई है। देखिए, आपके दुश्मन, आपके शत्रु पहुंचे भी तो उस तांत्रिक के पास पहुंचे जहां पर ईश्वर ने पहुंचाया है। ईश्वर ने ऐसे लोगों के बीच में इन लोगों का कहीं ना कहीं तंत्र मंत्र की व्यवस्था करी कि जहां पर ये लोग हार मान लें। अब बहुत हो गया, इन्होंने बहुत ज़्यादा टोना टोनी करवाए आपके ऊपर, तंत्र मंत्र की क्रियाएं कराई, पर आज ऐसा दिख रहा है कि ईश्वरी शक्ति ने पकड़ के इनको झंझोड़ दिया है। ईश्वरी शक्ति ने पकड़कर इन लोगों को कहीं ना कहीं दंड देना शुरू कर दिया है। ठीक है, तो वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। और आपके शत्रु, आपके दुश्मनों को दंड भी ईश्वर दिलाएगा। आप बेफिक्र हो जाओ, आपको यहाँ पर बेफिक्र होने की ज़रूरत है। आपके दुश्मन, आपके शत्रु दंडित होने वाले हैं, उनके लाइफ में बहुत ज़्यादा दंड उन्हें भोगना पड़ेगा। ठीक है डियर, तो मैं कॉर्ड कटिंग करती हूँ, आप लोग रेडी हो जाइए। जितनी भी आपकी नेगेटिव एनर्जीज है, जितनी भी आपकी डार्क एनर्जीज है, वो सब मैं रिमूव करूँगी, हील करूँगी आपको। ठीक है डियर, ओके डियर, तो चलिए आपका ऑरा मैं क्लींस कर देती हूँ। जो भी नकारात्मक ऊर्जाएं हैं, जो भी नेगेटिव एनर्जीज है, वो सब आपकी तरफ से हट जाए। ठीक है डियर, चलिए यहाँ पर बने रहिए वीडियो में। ठीक है डियर, तो कॉर्ड कटिंग मैं कर रही हूँ। ओके डियर, ठीक है, तो आपकी सारी नेगेटिव एनर्जी, सारी नकारात्मक ऊर्जाएं जो हैं वो मैंने रिमूव कर दी है आपके ऊपर से, सारी नकारात्मक ऊर्जाएं। ओके, तो चलिए, वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और बताइएगा कि आपके लाइफ में जो शत्रु है वाकई में वो बीमार है या उसकी लाइफ में कुछ चीटिंग चल रही है, उसकी लाइफ में कुछ तो चल रहा है, क्योंकि यहाँ पर जस्टिस मिला है तो जस्टिस मिला है तो यूनिवर्स को thank you ज़रूर लिखिएगा। ठीक है, thank you ज़रूर लिखिएगा क्योंकि आपके साथ में जस्टिस हंड्रेड परसेंट होगा। ठीक है।